सीरियल Yeh Rishta Kya Kehlata Hai कि फैंस हुए बेहद नाराज। जी हाँ, इस शो में जिस तरह के ट्विस्ट एंड टर्न दिखाए जा रहे हैं, फैंस अब उससे बहुत बोर हो चुके हैं। उन्होंने क्या क्या कहा है, चलिए आपको दिखाते हैं। हया खान ने लिखा है कि मुझे राइटर्स की समझ नहीं आती कि क्या स्टोरी दिखाना चाहते हैं। पहले बच्ची का ट्रैक दिखाया, फिर उसे मार दिया, फिर उनके दिल में नए बेबी की आस लगा दी, अब फिर बच्ची की एंट्री कर दी है। मुझे समझ नहीं आ रहा है कि makers और राइटर करना क्या चाहते हैं। उस दिन से पूरी स्टोरी बहुत ही बकवास दिखाई जा रही है। बट I wish ये बच्ची कायरा की बेटी ना हो। प्लीज प्लीज makers, अब इस बच्ची को नायरा और कार्तिक की बेटी ना बनाना। जी हाँ, ये लिखा है हया खान ने। प्रनीश मेहरा ने लिखा है, प्लीज कायरा का पुराना जन्म दिखाएं। साक्षी गोयल लिखती हैं, Yeh Rishta Kya Kehlata Hai कि makers एक ही चीज क्यों दिखा रहे हैं शो में, बोर हो गए हैं ये चीजें बार बार देखकर। कृष्णा एस लिखते हैं, फुल ड्रामा है इस शो में, तो बेकार चल रहा है ये शो की अपडेट मत दिया करो। उन्होंने मुझे कहा है कि आप अपडेट मत दिया करो, बाकी शोज की अपडेट दिया करो। यानी कृष्णा एस इस शो से काफी परेशान है। वहीं सुमन दरावाल लिखती है, प्लीज makers, ऐसे तो रियल लाइफ में भी नहीं होता। पहले दवा वाला ट्रैक को बहुत अच्छा लग रहा था, फिर वापस याददाश्त वाला ट्रैक। राजन सर, ऐसे तो रियल लाइफ में फैमिली में किसी के साथ, किसी सदस्य के साथ नहीं होता। इससे तो अच्छा है कायरा को एंट्री होती शो में। अब आदित्य की एंट्री दिखाते हो शो में बहुत ही मजा आ जाता। प्लीज सर, इतनी अच्छी जोड़ी है आपके पास, कुछ ऐसा शो में दिखाइए कि शो में मजा आ जाए। पहले भी वेदिका वाला ड्रामा भी बिना मतलब का डाला था शो में, खराब टीआरपी आई, और अब ऐसा कुछ दिखा रहे हैं जिससे Yeh Rishta Kya Kehlata Hai पसंद नहीं आ रहा है।
जी हाँ, तो फैंस इस तरह से निकाल रहे हैं अपना गुस्सा। उनका कहना है कि फिल्म के मेकर को इस शो पर ध्यान देना चाहिए। आ, नायरा और कार्तिक की लव स्टोरी लोगों को पसंद आती है हमेशा, या तो वो करके आगे बढ़ाएं या कोई और नया ट्विस्ट। ये मेमोरी लॉस के ड्रामे से ये रिश्ता के फैन बहुत ही नाराज हो चुके हैं। देखते हैं फैंस की ये नाराजगी शो के makers और शो के राइटर्स तक कब पहुंचती है और कब वो इसमें सुधार लाते हैं।